कॉंग्रेस के कोटे से ज्हारखंड के जो मंत्री है वो कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात करके निकले हैं हमारे साथ प्रदेश अध्यक्ष और मंत्री भी है वहाँ पे रामेश सरूराओं जी सर क्या क्या बाचीत हुई क्या कि सिर्फ कट्सी मुलाकात था ये कट्सी मुलाकात तो बेसिक था लेकिन हमको ये भी ब्रीप करना था कि मेनिफेस्टो में पार्टी के नीती के तहट जो मेनिफेस्टो हम लोग जारी किये थी लेक्षन कर समय में उसमें जब वादा किये थे ह उसको पूरा करना है तो उसके बारे में चर्चा हुई कैसे उसको बादा को पूरा करना है हम लोग उसको budgetary provision करके बादा को पूरा करेंगे फिर संग्ठन को मजूद कैसे किया जा इस पर भी चर्चा हुई मैडम ने निर्देश दिये डिविजिनल लेवेल पर मिटिंग करना हमको सबमंतरियों को जाना है और मेंबर सीट ड्राइब भी चल रहा है उसको करना है कम से कम पिछले बार जो हुआ था उसको डबल करेंगे हम लोग अपना बताया मैंने बताया मैं परसिडेंट होने के नाते कि हम डबल करने जा रहे हैं जो पिछले बार हुआ था उसको मेंबर से भी इस बार डबल कर देंगे हमरे साथ बन्ना गुपता जी भी है स्वास्थ मंतरी है जारकन पिछरा इलाका है वहाँ पे हेल्थ सेक्टर में बहुत जादा समस्या है तो क्या सुनिया गांधी की तरफ से वहाँ पे चुकी आदिवासी इलाका है कुछ आप लोगों विसे इस मार्क दर्शन दिया कि या निर्देश दिया आज हम लोग आये सबसे पहले अपनी निता के प्रति अभार ब्यक्त करने सिश्टचार मुलाकात हुई अपना रिपोर्ट कार्ड भी दिया है और उनका ये आदेश भी हुआ है कि आप मंतरी की हैस्थे से नहीं एक सेवक की हैस्थे से काम करें और वहाँ जाकर जन जन के जो दुख तकलीफ है उसको दूर करने का काम करें और देखिए आते आते हम लोगों ने सबसे पहले 72,000 रुपया जो वार्शी कायक में जो मुख्यमंतरी गंभीर स्वास्तलाब योजना का लाब मिलता था उसको हम लोगों ने बढ़ा कर आट ल आइंगे तो हमारी नेता का एकदम सपस्ट आदेश है कि आप दिखावा ना करें बलकि जनता का काम करें तो सावतार से बन्ना गुपता स्वास्तमंत्री हैं उन्होंने बताया कि किस तरह से जारखंड में सरकार सुनिया गांधी से मिलने के बाद क्या निर्देश दिया ग पूट कार्ड काम काजगा उन लोगोंने सोनिया गांधी को सौपा है कामरान रफिक के साथ अजेजा गो न्यूस दिले